Hello guys, welcome back to my channel Shilpa cooking food. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ फटे हुए दूध के रसगुल्ले, और ये दूध सुबह फट गया था तो मैं इसके रसगुल्ले बनाऊंगी। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बनता है। तो यहाँ मेरा दूध फट गया है। अब मैं इसको एक उबाल के लिए गैस पे रख दी हूँ। अब इसमें डाल दी हूँ मैं 1 चम्मच वाइट विनेगर। विनेगर डालने के बाद दूध को खूब उबाल लेंगे। देखिए दूध उबल रहा है। उसके बाद गैस को कर देंगे बंद। अब यहाँ मैं एक भगोने के ऊपर रख दी हूँ एक छन्नी, और छन्नी के ऊपर रख दी हूँ एक कपड़ा। ये साफ़ कपड़ा है, आप कोई भी कपड़े यूज़ कर सकते हैं, किचन टॉवल यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दूँगी ये छेना जो फट गया था, और इसको मैं 5 मिनट के लिए ऐसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। अब इधर मैं चाशनी के लिए एक भगोना चढ़ा दी हूँ। इसमें मैं डाली हूँ 1.5 कप पानी, और ये 1.5 कप पानी है तो इसमें मैं डालूँगी 1 कप के करीब चीनी। चीनी डालने के बाद ऐसे चम्मच से मिक्स कर देंगे और इसको हम ऐसे गैस पे छोड़ देंगे चाशनी बनने के लिए। इधर मेरा छेना ठंडा हो गया है। अब हम इसको हाथों से ऐसे मसल लेंगे। इसको करीब 7 से 8 मिनट हमको लगातार मसलना है ताकि इसका रसगुल्ला अच्छे से बन सके। तो यहाँ देखिए मुझे 7-8 मिनट हो गया है लगातार इसको मसलते हुए। इसको तब तक मसलना है जब तक इसका एक डो नहीं तैयार हो जाता है। अब यहाँ मेरे छेने का डो तैयार हो गया है। अब हमको जितना बड़ा बॉल चाहिए रसगुल्ले के लिए उतने छोटे छोटे साइज़ में हम इसको तोड़ लेंगे। आपको बड़ा चाहिए तो बड़ा साइज़ में तोड़िए, छोटा चाहिए तो छोटे साइज़ में तोड़िए। तो यहाँ मैं छोटे छोटे तोड़ रही हूँ क्योंकि ये बाद में फूल के बड़ा हो जाता है। अब हाथ को धो लेंगे और ऐसे छेने को लेके हाथ में और इसका हम बॉल बना लेंगे। एकदम चिकना सा बॉल बनाएंगे, कहीं इधर उधर फटे नहीं, नहीं तो ये बाद में चाशनी में डालने के बाद फट जाएगा। तो हम ऐसे सारे बॉल को लेके बना लेंगे और इसको चिकना बनाएंगे ताकि ये फटे नहीं। तो यहाँ देखिए मेरे सारे बॉल बन के रेडी हो गए हैं और इधर मेरी चाशनी भी बन के रेडी हो गई है। ये 5 मिनट से उबल रही थी तो ये गाढ़ी हो गई है। अब इसमें हम सारे बॉल्स को डाल देंगे। देखिए डालते ही सारे बॉल्स ऊपर आ गए हैं। ये बहुत सॉफ्ट बना है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा इसको बना के। और दूध फट जाए तो ऐसे इधर उधर नहीं डालिएगा, इसको ऐसे आप यूज़ कर सकते हैं। आप छेना बनाइए, बर्फ़ी बनाइए, बहुत सारी मिठाइयाँ बन जाती हैं, आप बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए मेरा छेना बन के रेडी हो गया है। ये देखिए पहले की अपेक्षा कितने बड़े साइज़ में फूल के हो गया है। अब इसको हम बाउल में निकाल लेते हैं। उसके बाद आपको मैं दिखाती हूँ कि ये कितना स्पंजी बना है, क्योंकि वहाँ बहुत गर्म था तो मैं अच्छे से दिखा नहीं पाई। तो देखिए मैं सारे रसगुल्ले को ऐसे बाउल में निकाल ली हूँ।
कितना बढ़िया साइज़ में भी दुगना हो गया है और ये अभी बहुत जल रहा है,
अब इसको मैं दबा रही हूँ, देखिए सारे रस बाहर आ जा रहे हैं और ये बहुत सॉफ्ट बना है।
बहुत गर्म है, कितना स्पॉन्जी स्पॉन्जी है, देखिए सॉफ्ट बन के रेडी हो गया है।
तो गाइस आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.